हाँ जी, welcome back and this is Ashwani और इस video से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी javascript की प्लेलिस्ट और इस वेरी फर्स्ट video से हम देखेंगे अपनी थ्योरेटिकल कंसेप्ट, इसको मजबूत करेंगे, फिर हम बढ़ेंगे नेक्स्ट video से अपनी कोडिंग पार्ट की तरफ, ठीक है। तो ये थ्योरेटिकल चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जानना है कि ये होता क्यों है एक्चुअली। तो देखो, सबसे पहली बात क्या है कि अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming लैंग्वेज आती है, लाइक मैं जावा को कंसीडर करके चलता हूँ, ठीक है, अगर आपको जावा आती है तो आपको javascript समझने में ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी। अगर आपको कोई और लैंग्वेज भी आती है तभी भी कोई डिफिकल्टी नहीं होगी, क्योंकि इसमें अगर मैं कोई भी कंसेप्ट यूज़ करता हूँ, जस्ट लाइक मैंने अगर फॉर लगाना है, ठीक है, मैंने वाइल लगाना है, अगर ऐसी कोई भी चीज़ मेरे को लूप लगानी है, तो इनका कंसेप्ट सेम ही होता है, इनमें कोई भी चीज़ चेंज नहीं होती है, ठीक है। अब समझ में आया कि मैं क्यों कह रहा हूँ कि अगर पहले से लैंग्वेज आती है तो ये मेरे को ईजी रहेगा, अगर नहीं आती है तो वेल एंड गुड, वो तो सारी चीज़ें हम कंपेयर करेंगे और सारी चीज़ें हम सीखेंगे, है ना। तो चलो पहली एक पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। मैं समझता हूँ कि भाई हमें कुछ नहीं आता है, ठीक है, मुझे कोई भी लैंग्वेज नहीं आती है और ये मेरी पहली लैंग्वेज है, लाइक इसको मैं जो पढ़ रहा हूँ ये मेरी फर्स्ट लैंग्वेज है, ठीक है, ऐसे हम इसको पढ़ते हैं। तो सबसे पहली बात क्या है कि javascript है क्या, है ना। तो देखो, javascript जो है वो एक ऑब्जेक्ट बेस्ड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, ठीक है। इसको थोड़ा याद रखना ऑब्जेक्ट बेस्ड को, इसको मैं सारे पॉइंट कवर करके तब डिस्कस करेंगे, ठीक है, कि ऑब्जेक्ट बेस्ड है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी के ऊपर सारी लैंग्वेज डिपेंडेंट है, इसलिए मैं कह रहा हूँ इसको थोड़ा सा याद रखना। बाकी का एक कंपनी है जो कि उसका नाम है नेटस्केप, उसने इसको रिलीज किया था javascript को, ठीक है। और दूसरी चीज़ हमने कंप्लीट कर ली। तीसरी चीज़ क्या है, करंट वर्जन जो कि चल रहा है इसका वो है ई एस ट्वेल्व। अब ई एस ट्वेल्व का मतलब क्या होता है, देखो अगर ये एक एक्रोनमी है, इसके लिए ई एस का मतलब है एक्मा स्क्रिप्ट, ठीक है। अब पांचवा पॉइंट क्या है इसका कि use to convert our static web pages into the dynamic web pages. देखो एक मैं बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ स्टैटिक पेज का और डायनामिक वेब पेज का, ठीक है। एक लो एंड टर्म्स में, लाइक मेरे को कुछ नहीं आता है, एक ऐसे समझते हैं कि ये पेजेस होते क्या हैं, मैं पहली बार javascript पढ़ रहा हूँ, ठीक है। एक तरफ हो गया मेरा स्टैटिक, ये मेरे स्टैटिक वेब पेज की पहले बात कर लेते हैं। देखो एक कोई भी वेबसाइट है, अगर ये एक पेज है मेरा, अगर तुम किसी एक वेबसाइट पर जाते हो, ये मेरा पेज है और वो वेबसाइट मैंने एच टी एम एल में बना रखी है, है ना। यहाँ से वो एच टी एम एल का टैग स्टार्ट होगा, तो यहाँ एच टी एम एल का टैग खत्म हो जाएगा, है ना। अब यहाँ पे जो जो चीज़ें मैंने एच टी एम एल में लिख रखी होंगी, तो अगर इसको मैं विजिट करूँगा, ये मैं हूँ, अगर मैं इसको विजिट करता हूँ फर्स्ट टाइम तभी भी ये कंटेंट सेम होगा, अगर मैं इसको विजिट करता हूँ सेकेंड टाइम तब भी कंटेंट सेम होगा, थर्ड टाइम तब भी कंटेंट सेम होगा। ये तो बात रही आपके स्टैटिक की। अब बात कर लेता हूँ मैं डायनामिक की, ओके। अब यहाँ पे किसकी बात कर रहा हूँ मैं, डायनामिक वेब पेज की, ठीक है। अब देखो डायनामिक वेब पेज क्या है, लेट सपोज आपने आ, क्या विजिट करना है, आपने गो आई बी बो विजिट करनी है, ठीक है, तो आपने गो आईबीबो विजिट करनी है। अब यहाँ पे क्या है, मुझे एक फ़्लाइट की डिटेल्स चाहिए, मुझे फ़्लाइट्स की डिटेल्स चाहिए, ठीक है, मुझे फ़्लाइट्स की डिटेल्स चाहिए। और फ्लाइट की क्या होगी मेरी डिटेल, फ्रॉम दिल्ली टू मैं कह देता हूँ पुणे, ठीक है। अब हो सकता है कि आप मंडे को वो फ़्लाइट देखो तो आपको जो फ़्लाइट्स की जो काउंटिंग मिलेगी, जो फ़्लाइट का काउंट मिलेगा वो मिलेगा लगभग टेन। अगर आप वही आप ट्यूसडे को देखोगे तो वो जो फ़्लाइट का काउंट होगा वो ट्वेल्व हो सकता है। और वही आप वेडनेसडे को देखोगे जो फ़्लाइट का काउंट होगा कि इस दिन कितनी फ़्लाइट चल रही है और क्या प्राइजेस हैं, वो काउंट होगा फिफ्टीन। और यहीं पे अगर मैं मंडे को प्राइस की बात करूं कि प्राइस क्या होंगे, तो वो प्राइस इसके लेट सपोज मैं मान लेता हूँ थ्री के हैं, और इसके जो प्राइस होंगे वो फोर के होंगे या टू के होंगे, इसके प्राइस होंगे फोर के होंगे। तो ऐसे ये सारी चीज़ें डिफरेंट हैं। मतलब एक वेब पेज पे इसके लिए गो आईबीबो का एक उन्होंने ऐसे करके पेज दे रखा होगा, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, वेब पेज। तो इस वेब पेज पे कई सारी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें अलग-अलग जगह से आ रही होंगी, उनको हम बोलते हैं एपीआईज। अब ये चीज़ें मैं बाद में डिस्कस करूंगा, वरना चीज़ें बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी, ठीक है, कि एपीआईज क्या हैं और ये सब, उसका कुछ मत सोचो, बस ये सोचो कि डायनेमिक क्या होता है कि कंटेंट बदलता रहता है, इस पे जो भी मेरा कंटेंट है वो फिक्स्ड नहीं है, तो इसको मैं कहता हूँ डायनामिक because ये बदलता रहता है। और ऊपर वाले को मैं क्या कहता हूँ, स्टैटिक। क्यों? क्योंकि ये बदलता नहीं है। अगर आप हज़ार बार भी इस पेज को विजिट करोगे तब भी ये सेम ही रहेगा। ओके, वेल एंड गुड। अब हमको समझ में आ गया कि डायनामिक क्या है और स्टैटिक क्या है। I hope ये क्लियर रहा होगा, ठीक है। अब देखो, अब बात आती है कि इस पे ना मैं ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करना चाहता कि डायनामिक और स्टैटिक, because जब हम एप्लीकेशंस बनाएंगे तो आपको ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। बिकॉज आप जेएस पढ़ने आ रहे हो तो ऑब्वियसली आप स्टैटिक वेब पेजेस के लिए पढ़ने आ रहे हो, है ना। अगर आप एचटीएमएल आपने पहले कंप्लीट कर चुकी है, बिकॉज इसका मतलब है कि आपको पता है स्टैटिक वेब पेजेस क्या होता है, है ना। अब देखो सिक्स पॉइंट क्या कह रहा है मेरा, JS is use to build Angular and React applications. देखो एंगुलर जो है वो एक फ्रेमवर्क है, ठीक है, ये क्या है, एक फ्रेमवर्क है, और ये जो है एक लाइब्रेरी है। ये माइक्रोसॉफ्ट, आई थिंक माइक्रोसॉफ्ट का है, नहीं, हाँ देखते हैं, इसके मैं क्लियर नहीं हूँ, इसको बात करते हैं बाद में। रिएक्ट जो है वो फेसबुक की है, ठीक है, ये एक फ्रेमवर्क नहीं है, ये एक लाइब्रेरी है, ठीक है। अब इसके मुझे क्या देखना है कि how to execute a JS code. अब देखो, अगर मैंने थ्योरेटिकल सारी चीज़ें क्लियर कर ली है ना, और तो मुझे पता होना चाहिए कि भाई मैं कोड लिखूंगा कहाँ। तो वैसे तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं वी एस कोड, ये मेरी आईडी है, हम ये यूज़ करेंगे, ठीक है, ये वाली आईडी ही हम यूज़ करेंगे वी एस कोड।
अब जब मैं कोड लिखूंगा किसी आईडी में तो दो चीज़ें आती हैं मुझे कि अगर एक आईडी है, जैसे कोई भी आईडी होगी, जैसे ये नीचे खुला पड़ा है, ये इंटेलीजे है, ये वीएस कोड है, है ना। तो अब वीएस कोड का ऐसे एक हमें दे रखी होगी विंडो, उस पर हम कोड लिखेंगे, ठीक है, ऐसे। अब दो चीज़ें हैं, एक होता है मेरा इंटरप्रेटर और एक होता है मेरा कंपाइलर, ठीक है। तो जेएस जो होती है वो कंपाइलर के द्वारा एग्जीक्यूटेड होती है। अब इसमें डिफरेंस क्या है कंपाइलर में और इंटरप्रेटर में, सॉरी my bad, JS जो होती है वो इंटरप्रेटर के द्वारा एग्जीक्यूटेड होती है, not a compiler, okay. तो इसको एग्जीक्यूट करने के दो तरीके हैं, या तो तुम इंटरप्रेटर से कर लो या फिर नोड टूल से कर लो। नोड टूल से एग्जीक्यूट करने के लिए आपको नोड जेएस इंस्टॉल करनी पड़ेगी अपने सिस्टम में। और इंटरप्रेटर क्या होता है, ये हमारे ऑलरेडी एक क्रोम में पड़ा होता है यहाँ पे, तो जब भी आप JavaScript पेज चलाओगे ये इसको रीड कर लेगा, समझ गए क्या होता है। अब देखो, अब मुझसे आप बोलोगे कि अश्विनी आपने दो चीज़ें बोली कि भाई एक तो होता है मेरा इंटरप्रेटर, है ना, एक होता है मेरा इंटरप्रेटर और एक होता है मेरा कंपाइलर। ये क्या होता है, कंपाइलर। दोनों में अंतर क्या है, देखो अंतर क्या है ये थोड़ा समझना ज़रूरी है। और आपने अगर कोई लैंग्वेज जावा या सी प्लस प्लस आती है तो आपको ऑब्वियसली पता ही होगा, ठीक है, आ, कि जावा में हम जे I T और कंपाइलर दोनों मिक्सड होता है उसमें, ठीक है, उसकी हम बात नहीं करेंगे। इंटरप्रेटर की बात कर लेते हैं कि ऐसे करके मेरा एक कोड लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो इंटरप्रेटर क्या होगा, मान लो कि इस लाइन पे, लाइन नंबर टेन पे आपकी एक एरर है, ठीक है, लाइन नंबर टेन पे मेरी एक एरर है, सिंटैक्स एरर। अब इंटरप्रेटर क्या करेगा कि एक साथ वो सारी एरर नहीं देगा, और आपकी अगर लाइन नंबर यहाँ पे ट्वेल्व पे भी है तो पहले वो टेन वाली को बोलेगा आपको कि इसको रिजॉल्व करो, इसमें इशू है। फिर अगली बार जब आप एग्जीक्यूट करोगे तो आपको ये लाइन नंबर ट्वेल्व वाली को बोलेगा, एक साथ नहीं बोलेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जो इंटरप्रेटर होता है वो सिंक्रोनसली एग्जीक्यूट करता है प्रोग्राम को, और आप कह सकते हो लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट होती है, ठीक है। कंपाइलर जो होता है एट ए टाइम पूरे सोर्स कोड को एग्जीक्यूट करता है, समझ गए। तो ये क्या होता है, मेरा जो कंपाइलर होता है वो मेरा सिंक्रोनसली एग्जीक्यूट करता है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, सिंक्रोनसली एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। ये तो थी हमारी एक थ्योरेटिकल video, सारी चीज़ें हमने इसमें समझी कि क्या क्या होता है। एक बार मैं बता दूं कि हाँ ऑब्जेक्ट बेस्ड क्यों है, तो ये बाकी ये सारी चीज़ें हमने कंपेयर कर ली है। मैंने कहा था कि इसको पॉइंट को दिमाग में रखना, इसको हम डिस्कस करेंगे कि ऑब्जेक्ट बेस्ड क्यों है। देखो अब इसका वेंडर क्या है यहाँ पे, नेटस्केप। वेंडर कौन होता है, जो उस चीज़ को प्रोवाइड करता है, तो नेटस्केप। अब इन्होंने ना क्या कर रखा है, कुछ pre defined, already pre defined क्या करके ऑब्जेक्ट दे रखे हैं, प्री डिफाइंड ऑब्जेक्ट। और वो ऑब्जेक्ट क्या क्या है, अगर मैं ऑब्जेक्ट की बात करूं वो तुम्हारा है डॉक्यूमेंट, ठीक है, और आ, वो तुम्हारा है कंसोल, वो तुम्हारा है डेटा, ऐसे करके इन्होंने कई सारे ऑब्जेक्ट्स दे रखे हैं। अब एज एन डेवलपर, अगर आप एक डेवलपर हो, है ना, एज एन डेवलपर, और ये कौन है, डेवलपर, एज एन डेवलपर आप इन ऑब्जेक्ट्स को, ये जो सारे ऑब्जेक्ट्स दे रखे हैं कि डॉक्यूमेंट हो गया, कंसोल हो गया और ये डेटा हो गया, है ना, ऐसे बहुत सारे हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हो। इन सबको, इन सबको हम क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। दैट्स वाई इसको हम बोलते हैं क्या, object based language, object based scripting language. Okay, अब जैसे हम बोलते हैं ना जावा को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज, ठीक है, वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है और ये ऑब्जेक्ट बेस्ड है। समझ में आया कि मैं क्यों बोल रहा हूँ इसको ऑब्जेक्ट बेस्ड? ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट था, क्योंकि देखो इंटरव्यू के हिसाब से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इंटरव्यू में वो तुमसे पूछेगा कि JavaScript क्या है, तुम बोलोगे कि JavaScript है ऑब्जेक्ट बेस्ड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज। अगर ये आपने बोला तो डेफिनेटली उसका अगला क्वेश्चन होगा कि ऑब्जेक्ट बेस्ड क्या होता है, तो इसको मार्क करो, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो में और इसको हम देखते हैं आगे कि कैसे हम कोड करते हैं, कैसे हम पढ़ते हैं JavaScript को, ठीक है। Till then take care, bye bye, I will see you in the next video.